आप सभी को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का चैनल astrologer में। आज के इस video में हम जानने वाले हैं राशि अनुसार कौन से मंत्र का जप हमें करना चाहिए जिससे कि जीवन में सफलता हमें मिल सके हर क्षेत्र में। हम सभी जानते हैं कि वैदिक ज्योतिष के हिसाब से 12 राशियाँ होती हैं और हर व्यक्ति की कोई ना कोई राशि तो होती ही है जिसका प्रभाव उसके जीवन पे पड़ता है, उसके व्यक्तित्व पे पड़ता है। ये 12 राशियां हैं मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन। हर राशि का कोई ना कोई मंत्र भी होता है। अगर अपने राशि के अनुसार मंत्रों का जप किया जाए तो बहुत फायदा हमें अपने जीवन में देखने को मिलता है। मंत्रों का जप सबसे अच्छा तरीका है किसी भी शक्ति की कृपा को पाने के लिए और जीवन को बेहतर बनाने के लिए। इसीलिए दशकों से लोग मंत्रों का जप करते आ रहे हैं। आइए जानते हैं राशि मंत्रों का महत्व क्या होता है ज्योतिष के अनुसार। ज्योतिष के हिसाब से अगर कोई अपनी राशि से संबंधित मंत्र का जप करता है तो उसके जीवन में सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। राशि मंत्रों के जप से धन, ऐश्वर्य, स्वास्थ्य, संपन्नता को जीवन में लाया जा सकता है। राशि मंत्र के जप से धनागमन होता है, काम धंधा भी अच्छा चलने लगता है, भाग्य साथ देने लगता है, सामाजिक जीवन में अवसर मिलने लगते हैं ऊपर उठने के लिए, व्यक्तिगत जीवन में सफलता मिलती है और देखा जाए तो कुंडली में मौजूद नवग्रहों के दोषों का भी प्रभाव दूर होता है। तो इस प्रकार राशि मंत्रों का जप बहुत अधिक महत्वपूर्ण माना गया है। अब एक सवाल उठता है कि राशि मंत्रों का जप कितना करना चाहिए, तो यहाँ आपको ये बताना चाहेंगे कि आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा कर सकें उतना अच्छा है, अथवा आप एक माला या दस माला कम से कम ज़रूर जपिए, क्योंकि मंत्र बहुत ही छोटे हैं और बहुत आसानी से जपे जा सकते हैं। आइए जानते हैं कुछ महत्वपूर्ण बातें मंत्र जप को लेके। मंत्र के जप के दौरान ध्वनि और गति को एक जैसा बनाए रखना चाहिए। ज़्यादा जल्दी ना करें मंत्र जप करते समय। अपने तीसरे आंख के जगह पर पूरा ध्यान लगा के मंत्र जप करें और मंत्र को वहां पर देखने की कोशिश करें।
ऐसा महसूस करें कि पूरा शरीर और मन दिव्य कृपा से भर रहा है और जीवन बेहतर होता जा रहा है। हमेशा ऊनी आसन पर बैठकर ही मंत्र का जप किया जाता है। अगर संभव हो तो दीपक या मोमबत्ती जला के ही मंत्र जप शुरू करें और शक्तियों से सफलता के लिए प्रार्थना करें। आइए अब जानते हैं 12 राशियों के मंत्रों के बारे में। mesh rashi ka mantra. राशि चक्र में मेष राशि का स्थान पहला होता है और ये अग्नि तत्व से संबंध रखता है। ये एक चर राशि है वैदिक ज्योतिष के अनुसार और इस राशि के लोगों में काफ़ी ऊर्जा पाई जाती है, जिसका अगर सही इस्तेमाल ये करें तो अपार सफलता प्राप्त कर सकते हैं। मेष राशि के लोग अगर निम्न में से कोई एक मंत्र 108 या 1008 बार रोज सुबह जप करें तो कार्यों में निश्चित ही सफलता मिलेगी। मंत्र है ओम ऐं क्लीम सोहो या फिर ओम ह्रीं श्रीम लक्ष्मी नारायणाय नमः। इन दोनों में से किसी एक मंत्र का जप किया जा सकता है। वृषभ राशि। राशि चक्र में वृषभ राशि का स्थान दूसरा है और ये पृथ्वी तत्व से संबंध रखता है। यह एक स्थिर राशि है वैदिक ज्योतिष के अनुसार और इस राशि के लोगों में रचनात्मकता पाई जाती है, जिसका इस्तेमाल करके वृषभ राशि के लोग जीवन में सफलता प्राप्त करते हैं। वृषभ राशि के लिए जो मंत्र हैं वो हैं ओम ऐं क्लीम श्रीम या फिर ओम गोपालाय उत्तर ध्वजाय नमः। इन दोनों में से किसी एक मंत्र का जप 108 या 1008 बार रोज सुबह करना चाहिए या फिर किसी भी नए काम को करने से पहले तो जरूर कर लेना चाहिए। मिथुन राशि। राशि चक्र में मिथुन राशि का स्थान तीसरा है और ये वायु तत्व से संबंध रखता है। ये एक द्विस्वभाव राशि है वैदिक ज्योतिष के अनुसार और इस राशि के लोगों में अपना काम निकालने की कला होती है, जिसका इस्तेमाल करके मिथुन राशि के लोग जीवन में सफलता प्राप्त करते हैं। अगर मिथुन राशि के लोग निम्न में से किसी मंत्र का इस्तेमाल या जप 108 या 1008 बात करते हैं रोज सुबह या फिर किसी कार्य को प्रारंभ करने से पहले तो निश्चित ही सफलता मिलती है। मंत्र है ओम क्लीम ऐं सोहो या फिर ओम क्लीम कृष्णाय नमः।
कर्क राशि। राशि चक्र में कर्क राशि का स्थान चौथा है और यह जल तत्व से संबंध रखता है। यह एक चर राशि है वैदिक ज्योतिष के अनुसार। इस राशि के लोग काफी भावनात्मक होते हैं, साथ ही अच्छे साथी साबित होते हैं। इनके साथ दूसरों को काफी लाभ मिलता है और ऐसे लोग सही मायने में अपनों को ऊपर उठते हुए देखना चाहते हैं। कर्क राशि के लिए मंत्र है ओम एम क्लीम श्रीम या फिर ओम हिरण्यगर्भाय अव्यक्त रूपिणे नमः। इन दोनों में से किसी एक मंत्र का जप आप 108 या 1008 बार रोज सुबह कर सकते हैं। सिंह राशि। राशि चक्र में सिंह राशि का स्थान पांचवा है और ये अग्नि तत्व से संबंध रखता है। यह एक स्थिर राशि है वैदिक ज्योतिष के अनुसार और राशि चक्र और इस राशि के लोगों में जबरदस्त नेतृत्व क्षमता होती है, साहस होता है, जिसके बल पर सिंह राशि के लोग जीवन में सफलता प्राप्त करते हैं। आपके लिए जो मंत्र हैं वो हैं ओम ह्रीम श्रीम सोहो या फिर ओम क्लीम ब्रह्मणे जगदाधाराय नमः। इन दोनों में से किसी एक मंत्र का जप आप 108 या 1008 बार कर सकते हैं। कन्या राशि। राशि चक्र में कन्या राशि का स्थान छठा होता है और यह पृथ्वी तत्व से संबंध रखता है। यह एक द्विस्वभाव राशि है वैदिक ज्योतिष के अनुसार। इस राशि के लोगों में अपना काम निकालने की कला होती है, जिसका इस्तेमाल करके कन्या राशि के लोग जीवन में सफलता प्राप्त करते हैं। अगर कन्या राशि के लोग निम्न में से किसी एक मंत्र का जप 108 या 1008 बार रोज सुबह करें या फिर किसी कार्य को प्रारंभ करने से पहले करें तो निश्चित ही सफलता मिलेगी। मंत्र है ओम श्रीम ऐम सोहो और ओम नमः पिम पीताम्बराय नमः। तुला राशि। राशि चक्र में तुला राशि का स्थान सातवां है और ये वायु तत्व से संबंध रखता है। यह एक चर राशि है वैदिक ज्योतिष के अनुसार और इस राशि के लोगों में रचनात्मकता काफी होती है, जिसका सही इस्तेमाल करके तुला राशि वाले सफलता प्राप्त कर सकते हैं। अगर तुला राशि के लोग निम्न में से किसी एक मंत्र का जप 108 या 1008 बार करते हैं तो निश्चित ही सफलता मिलेगी। मंत्र है ओम ह्रीम क्लीम श्रीम और ओम तत्व निरंजनाय नमः। वृश्चिक राशि। राशि चक्र में वृश्चिक राशि का स्थान आठवां है और यह जल तत्व से संबंध रखता है। यह एक स्थिर राशि है वैदिक ज्योतिष के अनुसार और इस राशि के लोगों में काफ़ी ऊर्जा होती है, जिसका अगर सही इस्तेमाल करें तो अपार सफलता प्राप्त कर सकते हैं। आपके लिए मंत्र है ओम एम क्लीम सोहो या फिर ओम नारायणाय सुरसिंहाय नमः।
धनु राशि। राशि चक्र में धनु राशि का स्थान नवा है और यह अग्नि तत्व से संबंध रखता है। ये एक द्विस्वभाव राशि है वैदिक ज्योतिष के अनुसार और इस राशि के लोगों में दिमागी और शारीरिक काम करने की शक्ति होती है, जिसके कारण ये अपने क्षेत्र में सफलता प्राप्त करते हैं। आपके लिए मंत्र है ओम ह्रीम क्लीम सोहो या फिर ओम श्रीम देवकृष्णाय ऊर्ध्वदंताय नमः। मकर राशि। राशि चक्र में मकर राशि का स्थान दसवां है और ये पृथ्वी तत्व से संबंध रखता है। ये एक चर राशि है वैदिक ज्योतिष के अनुसार और इस राशि के लोगों में मेहनत करने की क्षमता बहुत होती है और ये ईमानदार भी बहुत होते हैं। मकर राशि के लिए मंत्र है ओम एम क्लीम ह्रीम श्रीम सोहो और या फिर ओम श्रीम वत्सलाय नमः। कुंभ राशि। राशि चक्र में कुंभ राशि का स्थान ग्यारहवां होता है और ये वायु तत्व से संबंध रखता है। ये एक स्थिर राशि है वैदिक ज्योतिष के अनुसार और इस राशि के लोगों में काफ़ी ईमानदारी देखी जाती है, साथ ही ये लोग मेहनती भी खूब होते हैं। कुंभ राशि के लिए मंत्र है ओम ह्रीम एम क्लीम श्रीम या फिर ओम श्रीम उपेंद्राय अच्युताय नमः। मीन राशि। मीन राशि का स्थान राशि चक्र में बारहवां है और ये जल तत्व से संबंध रखता है। ये एक द्विस्वभाव राशि है वैदिक ज्योतिष के अनुसार और इस राशि के लोगों में काफ़ी विद्वता देखने को मिलती है। अपने गुणों के कारण ये समाज में जाने जाते हैं। मीन राशि के लिए मंत्र है ओम ह्रीम क्लीम सोहो या फिर ओम आम क्लीम उद्यताय नमः। तो हमने देखा ऊपर 12 rashiyo ke mantra कौन से हैं और हम इन्हें जप के कैसे सफलता प्राप्त कर सकते हैं। हम राशि मंत्र का जप कोई भी नए कार्य की शुरुआत करने से पहले कर सकते हैं। हम राशि मंत्रों का जप प्रातःकाल दिन की शुरुआत के समय कर सकते हैं। किसी भी परीक्षा या इंटरव्यू में जाने से पहले भी हम राशि मंत्रों का जप कर सकते हैं। किसी यात्रा को शुरू करने से पहले भी हम राशि मंत्र का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस प्रकार बहुत ही आसानी से हम अपने राशि से संबंधित मंत्र का जप करके अपने जीवन में सफलता और देवी कृपा को आकर्षित कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको इस video में अपने राशि से संबंधित मंत्रों की जानकारी मिली होगी। आप इसका इस्तेमाल करके अपने जीवन को बेहतर बना पाएंगे।
अगर वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, और चैनल में अगर नए हों तो सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आपको नए वीडियोस तुरंत प्राप्त हो सकें। इस वीडियो की पूरी जानकारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएगी, जहां आप पढ़ सकते हैं। और राशि मंत्रों का अलग से वीडियोस भी अपलोड होने वाला है इसके बाद, जिसे आप सुन सकते हैं निश्चित समय पर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।